हेलो फ्रेंड्स, होप आप सब ठीक होंगे। हम सभी बाजार में पैसा कमाने के मौके ढूंढते रहते हैं और आप देखोगे कि एक पैसा कमाने का बहुत अच्छा जो मौका होता है, बहुत अच्छी जो इन्वेस्टमेंट मानी जाती है बाजार में, सबसे सेफ इन्वेस्टमेंट जिसको कहा जाता है वो होते हैं आईपीओ। लेकिन ये डिपेंड करता है कि ये जो आईपीओ है आप किस आईपीओ में पैसा लगा रहे हो और वो कितना परफॉर्म करेगा या नहीं करेगा। तो आपने देखा है कि हम हमेशा ही ऐसी रिसर्च लेके आते हैं, जितनी भी हमारी पास्ट वीडियोस है आप सबको चेक कीजिए। हमने हमेशा ही हम ऐसे आईपीओ के बारे में आपको बताते हैं जो बहुत अच्छा मुनाफा बना के देता है और उसके बाद उसकी परफॉर्मेंस भी हम आपको बताते हैं। तो जितने भी हमारे क्लाइंट्स हैं, हमारे इन्वेस्टर्स हैं या जो हमें सुनते हैं और जो आईपीओ में पैसा लगाते हैं, सभी बहुत अच्छा पैसा कमा लेते हैं। आज मैं एक आईपीओ लेके आई हूँ जिसका नाम है Gayatri rubber and chemicals limited. तो मैं आपको बताना चाहती हूँ ये जो कंपनी है ये कंपनी रबड़ एंड केमिकल्स बनाती है और Automobile Sector के लिए काम करती है। जैसे कि कंपनी का जो बेसिकली बिजनेस है वो रबड़ कंपोनेंट्स बनाती है, Auto glass रबड़ बनाती है जो गाड़ियों के ग्लास में लगाने के काम आते हैं, आप, आपने भी देखा होगा। स्पॉन्जर रबड़ बनाती है, रबर प्रोफाइल का काम करती है और पीवीसी ट्रांसपेरेंस प्रोफाइल भी बनाती है। ये कंपनी प्राइवेट कंपनीज के साथ साथ गवर्नमेंट सेक्टर के लिए भी काम करती है। गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट की ट्रांसपोर्टेशन में इसके प्रोडक्ट यूज किए जाते हैं। तो फ्रेंड्स आप ये सोचिए, जो कंपनी प्राइवेट सेक्टर के साथ साथ गवर्नमेंट के लिए भी काम कर रही है तो वो कंपनी का एक बिजनेस मॉडल कितना स्ट्रांग होगा, उस कंपनी के प्रोडक्ट्स कितने स्ट्रांग होंगे। तो अगर मैं प्राइवेट कंपनी की बात करूं तो इसका जो टाई अप है वो बहुत बड़े-बड़े लीडर्स के साथ है, जैसे Motherson Sumi हो गया, Banco हो गया, Nalco हो गया, Jindal हो गया। और इसके जो प्रोडक्ट्स है, कंपनी के जो प्रोडक्ट्स है वो बेसिकली बहुत ही रिलायबल प्रोडक्ट्स माने जाते हैं मार्केट के अंदर। कंपनी बहुत सालों से, जो इसके प्रमोटर्स है, ऑनर है, बहुत ही एक्सपीरियंस पीपल है इस इंडस्ट्री के और बहुत सालों से मार्केट में काम कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ज्यादा टाइम नहीं है, आईपीओ आ रहा है मार्केट में 25 जनवरी से 30 जनवरी को क्लोज होगा। इसका जो प्राइस रखा है 30 रुपीज का प्राइस रखा है। आप भी देखोगे 30 रुपीज इज नथिंग, मतलब 30 रुपए का आईपीओ का प्राइस बहुत ही अट्रैक्टिव प्राइस है और मुझे लगता है कि हर किसी को लगाना चाहिए, क्योंकि इस आईपीओ को लेके मैं बहुत बुलिश हूँ। इसका जो बिजनेस मॉडल है कंपनी का वो ही, वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग मॉडल है। जैसे कि हम लोग सभी देख रहे हैं, आप भी जानते हो, आप भी देख रहे हो डेली बेसिस पे कि अब जो ट्रेंड आया है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का टाइम आया है। तो ऐसे में इस कंपनी की डिमांड और भी बढ़ गई है। इसके जो प्रोडक्ट है, रबड़ प्रोडक्ट है, केमिकल प्रोडक्ट है, वो इस इंडस्ट्री को बहुत ही ज्यादा सपोर्ट करते हैं। मतलब इंडस्ट्री में डिमांड बहुत ज्यादा है कंपनी के प्रोडक्ट्स की। तो बात करते हैं इसका जो इशू प्राइस है वो 30 रुपए का प्राइस है, 4000 शेयर का लॉट है। आपको भी पता है कोई भी आईपीओ जब आता है तो आपको अप्लाई करने के लिए एक लॉट साइज फॉर्म में उसको अप्लाई करना पड़ता है। तो इस शेयर का जो लॉट है वो 4000 शेयर का लॉट है, जिसमें आपकी इन्वेस्टमेंट लगेगी 1,20,000 रुपए। यस, 1,20,000 रुपए की मिनिमम आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी इसको अप्लाई करने के लिए।
और इसकी लिस्टिंग डेट जो है वो सात फरवरी की है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, मेरा जो सजेशन है वो ये है कि आपको ये आईपीओ जरूर लगाना चाहिए और मुझे लगता है कि कोई बड़ी बात नहीं है, ये डबल भी खुल सकता है, ये थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी परसेंट भी आपको रिटर्न दे सकता है और हंड्रेड परसेंट का भी रिटर्न दे सकता है। जैसे कि आप मेरी पुरानी वीडियोस देखेंगे, हमारे चैनल की पुरानी वीडियोस देखेंगे तो आप देखोगे कि जितने भी हमने आईपीओज आपको एडवाइस किए हैं तो उसमें से बहुत सारे आईपीओ ऐसे भी हैं जिन्होंने 80, 90 और 100% तक का भी रिटर्न दिया है। तो इसी तरह के रिटर्न मैं इस आईपीओ से भी एक्सपेक्ट करती हूँ, क्योंकि कंपनी फंडामेंटल्स बहुत स्ट्रॉन्ग है। हम जो रिसर्च लेके आते हैं वो सारी फंडामेंटल के बेस पे लेके आते हैं, पूरा कंपनी का बिजनेस को एनालिसिस करते हैं, हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो काफ़ी कंपनी पे रिसर्च करते हैं, उसके बाद जाके हम सजेशन लेके आते हैं आपके लिए। तो मेरी तरफ से इस आईपीओ को बिग येस है और आपको इसमें जरूर पैसा लगाना चाहिए। अगर आप पैसा लगाना चाहते हैं लेकिन आपको ये नहीं पता कि SME IPO को अप्लाई कैसे करना है, जैसा कि आप जानते हैं कि इसका जो प्रोसेस होता है थोड़ा सा नॉर्मल आईपीओ से डिफरेंट होता है। तो फ्रेंड्स, उसके लिए मैंने यहाँ पे नंबर दिया गया है, आप हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं। हमारे जो एडवाइजर्स हैं वो आपको बताएंगे कि इसमें पैसा लगाने का प्रोसेस क्या होता है। कोई भी आपको परेशानी होती है आईपीओ को अप्लाई करने में, किसी भी तरह की कोई क्वेरी है तो आप हमसे बात कर सकते हैं और सजेशन ले सकते हैं। और साथ में अगर आपके पास डीमैट नहीं है, आईपीओ अप्लाई तो करना चाहते हैं बट आपके पास डीमैट ही नहीं है तो अप्लाई कैसे करेंगे? तो मैं बता दूं आपको कि सबसे पहले डीमैट अकाउंट खुलवाना होता है। अगर आप खुलवाना चाहते हैं या आपको किसी तरह की एडवाइस चाहिए तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया हुआ है जहां पे आप कॉल भी कर सकते हो और जिसके थ्रू आप अपना डिटेल शेयर करके हमारे रिप्रेजेंटेटिव से, हमारे एग्जीक्यूटिव से, हमारे एक्सपर्ट से आप बात कर सकते हैं और उनसे राय ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप आईपीओ को अप्लाई करते हैं या आपने पहले हमारे दिए गए आईपीओ को अप्लाई किया है या करना चाहते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। आईपीओ अप्लाई करने के बाद भी आप मेंशन कीजिए कि आपने आईपीओ अप्लाई किया है, जिससे कि मैं इसकी परफॉर्मेंस लेके आऊं और आपको बताऊं कि मैंने जो आईपीओ आपको सजेस्ट किया उसकी परफॉर्मेंस क्या रही है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में आऊंगी इसी तरह का कंटेंट लेके जो आपके लिए बहुत ही मुनाफे वाला कंटेंट होगा। Thank you.